नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे और आप अपनी परीक्षाओं की तैयारी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। लेकिन जैसा कि आपको पता है कि हाई स्कूल की परीक्षा में इस बार शुरू के जो 20 प्रश्न हैं, जो कि M C Qs आएंगे, वे सभी उनके प्रश्नों के उत्तर आपको OMR sheet पर देने होंगे। अब बच्चे कंफ्यूज हैं कि किस तरह की OMR आएगी, किस तरह से हमें फिल करनी है और कहीं मिस्टेक ना हो जाए। तो बच्चों, आपको मैं कुछ बातें समझा रहा हूँ। जो आपकी स्क्रीन पर इस समय प्रारूप खुला हुआ है, यह माध्यमिक शिक्षा परिषद द्वारा ही दिया गया प्रारूप है, लेकिन इसमें कुछ बातें पहले से ही फिल हैं। लेकिन आपको मैं बता दूं, ऐसा कुछ भी फिल इसमें नहीं आएगा जैसे जो इसमें एंट्री दी हुई है पहले। चलिए मैं चलता हूं, पहले एक एक करके समझाता हूं, उसी के बाद आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा। तो शुरू करते हैं कि किस तरह से आपको वो एंट्री फिल करनी है। देखिए, सबसे पहले पॉइंट पर पहुंचते हैं कि यहाँ पर लिखा हुआ है जिला कोड तथा नाम। अब इसमें आगरा का जो जिला कोड है वो जीरो एक है और आगे आगरा लिखा हुआ है। मान लीजिए आप, जैसे कि मैं अपने आप को देखता हूं, तो अगर मैं मुरादाबाद का हूं तो मैं इसको नहीं भरूंगा क्योंकि यहाँ पर कि ब्लैंक आएगा, आपको कुछ भी लिखा हुआ नहीं आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर मैं भरूंगा टू वन डैश करूंगा और उसके आगे लिख दूंगा मुरादाबाद, जो कि कैपिटल में लिखा जाएगा। और यह सारी एंट्री आपकी, जो भी एंट्री है वो सभी एंट्री आपकी ब्लैक पेन से ही भरी जाएंगी। मैंने लिख दिया मुरादाबाद, आपको कैपिटल लेटर में वहां पर मुरादाबाद लिख देना है। अगर उसके बाद हम दूसरे पॉइंट पर पहुंचते हैं कि आपका लिखा हुआ है केंद्र कोड, केंद्र कोड आपके प्रवेश पत्र पर यह कोड लिखा हुआ आएगा। इसके लिए आपको परेशान होने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। जहां आपका सेंटर होगा उसका एक केंद्र कोड होता है, वह कोड आपको यहाँ पर लिखना है। ये भी आपका ब्लैंक आएगा, ये भी आपको खुद ही लिखना होगा। उसके बाद अनुक्रमांक, अनुक्रमांक आपके प्रवेश पत्र पर जो आपको बोर्ड ने अनुक्रमांक दिया है वह अनुक्रमांक आपको यहाँ पर फिल करना है। ये एक केवल प्रारूप दे दिया गया है, ये ये अनुक्रमांक किसी का नहीं है, ये केवल एक प्रारूप है और प्रारूप के कारण ही इसको एक दो तीन से लेकर के और नौ जीरो तक पहुंचा दिया गया है। लेकिन अगर आपका जो भी अनुक्रमांक है उसे आप अंकों में ठीक प्रकार से और स्वच्छ राइटिंग में ही आप इसको यहाँ पर भरें। इसके बाद में अब अगला जो पॉइंट आता है आपका, वो आता है विषय का कोड तथा नाम। मान लीजिए आप हिंदी का एग्ज़ाम देने के लिए जा रहे हैं और आप 16 तारीख में, जो कि 16 फरवरी को आपका एग्ज़ाम है, तो आप जब 16 फरवरी में जा रहे हैं तो सबसे पहले आप उसका हिंदी का कोड लिखेंगे, जो कि आपका हिंदी का कोड है 901।
उसके सामने डैश करेंगे और डैश के आगे लिख देंगे आप कैपिटल लेटर में हिंदी। इस तरह से आपका यह जो बॉक्स है, ये भी फिल हो जाता है। इसके बाद यहाँ पर एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, वह दी हुई है प्रश्न पत्र संख्या। प्रश्न पत्र संख्या में आपका प्रश्न पत्र पर ऊपर एक ब्लैक मोटा लिखा हुआ एक अंक, वो आपको संख्या मिलेगी और उस संख्या को आपको यहाँ पर शो करना है। ज़रूरी नहीं है कि वे संख्याएँ आपकी तीनों ही अंकों में हो। हो सकता है कि वहाँ पर एक्स बाई टू हो या एक्स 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 हो या एक्स बाई टू हो या एक्स बाई जेड हो, कुछ भी हो सकता है वहाँ पर। इसके बाद जब हम नीचे चलते हैं तब आपके प्रश्न, ये आपकी एंट्री है जो ऊपर मैंने अभी आपको समझाई थी, लेकिन इसके बाद जब आप प्रश्न हल करते हैं तो जब आपके प्रश्न पत्र पर पहला प्रश्न है, आपने उसको पढ़ा और आपने उसके उत्तर देने के लिए सोचा तो उसमें चार विकल्प आपको दिए होते हैं, ए, बी, सी और डी। मान लीजिए पहले प्रश्न का जो विकल्प है वो सी सही है, आपने निश्चित कर लिया कि यह सी सही है, तब आप सी को पूरा ब्लैक करेंगे, जो कि इस तरह से आपको ब्लैक करना है। मैं आपको पूरा ब्लैक करके दिखा रहा हूं यहाँ पर। इस तरह से आपको उसका पूरा ब्लैक करना है। ध्यान रखें कि अगर इस तरह से बॉक्स गोला बना हुआ आ रहा है, कुछ बच्चे करते हैं कि इस तरह से कर दिया, उसको ब्लैक कर दिया या प्लस का निशान लगा दिया या उसको आधा ब्लैक कर दिया, आधा छोड़ दिया या उसको इस तरह से करके वो गुणा का निशान लगा दिया, ये सब गलत हैं, ये कुछ भी सही नहीं है। ठीक है, आपको पूरा इस तरह से ब्लैक करना है। जब आप इसी तरह से पढ़ते चले गए, मान लीजिए आप सिक्स क्वेश्चन पर पहुंचे, अब सिक्स क्वेश्चन पर पहुंचने के बाद में आपने देखा कि हमारा जो बी सही है, तब आप बी को पूरा ब्लैक करेंगे, अच्छी प्रकार से उसको ब्लैक करें, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि वो आर पार बिल्कुल भी ना जाने पाए। इस तरह से आप 20 प्रश्नों के उत्तर दे लेंगे। मान लीजिए 20 प्रश्न का जो उत्तर है वो सी सही है या 19 का सी सही है, तब आप 19 को पूरा ब्लैक कर देंगे। लेकिन इससे पहले आप एक चीज और नोट करेंगे जो कि बहुत सावधानी पूर्वक करें और यही निश्चित करेगा आपका कि आपको कौन सा प्रश्न पत्र दिया गया था, उसकी सीरीज क्या थी। तो इधर आ जाएं, प्रश्न पत्र मार्का और सीरीज, या तो मार्का हो सकता है या सीरीज हो सकता है। मान लीजिए उसमें आपके दो अक्षर दिए होंगे, मार्का या सीरीज में दो अक्षर दिए होंगे। पहला अक्षर मान लीजिए आपका डी है, तब आप यहां पर डी लिखेंगे।
दूसरा अक्षर मान लीजिए आपका यहाँ पर पी है, तब आप उसको पी लिखेंगे। ठीक है, समझ गए ना आप पूरी बात को? तो सब दोबारा समझा रहा हूं मैं कि आपको वहां पर सीरीज में दो अक्षर दिए होंगे। अब उसका जो पहला अक्षर मान लीजिए डी है तो आप इस बॉक्स में डी लिखेंगे और दूसरा अक्षर उसका पी है तो आप इस बॉक्स में यहाँ पर पी लिखेंगे। लेकिन इसके लिखने के साथ साथ आप यहाँ पर उस डी को ब्लैक करेंगे, पूरा ब्लैक करेंगे इस तरह से। फिर इसमें जाएंगे दूसरे में, दूसरे अक्षर वाले में, और पी को पूरा ब्लैक करेंगे। इतना काम आप जब करेंगे तो यह आप आंसर देने से पहले कर लेंगे। जब आप आंसर दे रहे हैं तो उससे पहले आप इन काम को निपटा लेंगे। जब आप नीचे आएंगे तब आप देखते हैं कि यहाँ पर परीक्षार्थी के हस्ताक्षर, जो भी आपका नाम प्रवेश पत्र पर आपके सिग्नेचर आएंगे, इसी तरह से सिग्नेचर आपको यहाँ पर करने हैं। मान लीजिए यहाँ पर मैं अपने सिग्नेचर कर रहा हूँ, मैं एक स्टूडेंट के अनुसार, स्टूडेंट के रह करके मैं आपको यहाँ पर अपने सिग्नेचर बता रहा हूँ। इस तरह से मैंने यहाँ पर सिग्नेचर किए। इसके बाद जो आपके कक्ष में निरीक्षक हैं, जो वहाँ पर ड्यूटी दे रहे हैं, उनके सिग्नेचर यहाँ पर आएंगे। मान लीजिए उनका नाम आलोक है तो यहाँ पर उनका नाम आलोक आ जाएगा। इसके बाद आपके जो केंद्र व्यवस्थापक हैं उनकी मोहर यहाँ पर आप लग, लग जाएगी। यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, इस बॉक्स में आपको कुछ नहीं करना है। आप यहाँ पर अपने प्रश्नों के उत्तर देंगे, यहाँ पर अपने सिग्नेचर करेंगे। इसके बाद <clears throat> जब हम प्रश्न पत्र में आगे बढ़ते हैं, OMR में आगे बढ़ते हैं, अगर यहाँ पर एक चीज़ दी हुई है कि चित्रकला विषय हेतु, जिन बच्चों पर चित्रकला विषय है और जो बच्चे आलेखन लेते हैं, आलेखन भाग है, ठीक है, तो वे बच्चे इस एक को ब्लैक करते हैं। अब प्रश्न पत्र में जब ये केवल तब करना है जब आप वहां पर, जब उसका चित्रकला का पेपर होगा आपका। संगीत वादन हेतु, संगीत के में करेंगे आप, गायन है, वादन है, तबला है, क्या है। अब इसको भरने के बाद जब आप इसको पूरा भर चुके हैं, ठीक है, तब आप नीचे जाएंगे, तब आप देखते हैं कि सेम प्रोसीजर नीचे है, केवल गोले नहीं काले करने हैं, बाकी सेम प्रोसीजर है। पहले आप अपनी ठीक प्रकार से उसी प्रकार से एंट्री करेंगे कि आपका यहाँ पर मान लीजिए मैं मुरादाबाद से हूँ तो मैं यहाँ पर अपना ज़िला और अपना ज़िले का कोड जो है वो भरूंगा, जहाँ पर मेरा सेंटर गया है वो मैं भरूंगा यहाँ पर। इसके बाद मैं अपना यहाँ पर रोल नंबर लिखूंगा, विषय का कोड लिखूंगा और उसके बाद में प्रश्न पत्र पर जो भी संख्या आएगी मैं उसको लिखूंगा। ये जो संख्याएं हैं, एक इसी प्रकार का ऊपर भी था, देखिए आप, ये यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पर एक बारकोड आएगा और उसी बारकोड के माध्यम से आपकी जो एम आर सीट है वो स्कैन होगी। ये उसी का पासवर्ड होता है, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर उसका नंबर होगा, सीरीज होगी, ठीक है, तो आपको यहाँ कुछ नहीं करना है। इसी प्रकार से आपको यहाँ पर भी इसमें ये आपकी सीरीज है जो कि बारकोड की सीरीज है, यहाँ पर भी आपको कुछ नहीं करना है। लेकिन अब इसी तरह से आप इसको अपनी एंट्री पूरी करने के बाद जो आपका प्रश्न पत्र का मार्का या सीरीज थी उसका पहला अक्षर मान लीजिए आपने ऊपर भरा था डी, तो यहाँ पर डी लिखेंगे, और दूसरा आपने भरा था पी, तब आप यहाँ पर पी लिखेंगे। इसके बाद अगर आप आलेखन वाले हैं तो आलेखन वाले में आप इसको एक नंबर पर आप टिक का निशान लगाएंगे, और अगर प्रावृधिक वाले हैं तो दो नंबर पर लगाएंगे। इसके बाद आगे चलते हैं, इधर आ जाइए। अब मान लीजिए आपकी जो सीरीज़ है जो आपने ऊपर उत्तर दिए हैं, जब आपने ब्लैक ये किया है, अगर किसी वजह से कोई प्रॉब्लम आती है और आपके उत्तर में कोई संशय होता है या आपकी कॉपी दोबारा से रीचेक होने का कोई उसमें योजना बनती है या कोई भी इसी तरह का काम आगे होता है, तब उसके लिए एक नीचे भी आंसर शीट है। आपको ऊपर तो ब्लैक करना ही है, गोले तो ब्लैक करने ही हैं, लेकिन मान लीजिए आपने पहले प्रश्न का उत्तर दिया था सी, तब आप उसको यहाँ पर सी लिखेंगे। दूसरे प्रश्न का उत्तर दिया था ए, तब आप यहाँ पर ए लिखेंगे। मान लीजिए छठे प्रश्न का उत्तर दिया था आपने बी, तो यहाँ पर बी लिखेंगे। इसी तरह से आप सभी में इस तरह से ये नंबर लिखते चले जाएंगे जो आपने ऊपर गोले काले किए थे। मान लीजिए सोलहवें प्रश्न का गोला आपने ए ब्लैक किया था, तब आप यहाँ पर ए लिख देंगे, और बीस का मान लीजिए बी ब्लैक किया था, तब बी को भी यहाँ पर शो कर देंगे। इसके बाद यहाँ आप अपने सिग्नेचर करेंगे, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था ऊपर। अगर मैं अपने सिग्नेचर करता हूँ तो मैं ये लिख देता हूँ, और जो आपके केंद्र, जो आपके कक्ष निरीक्षक हैं उनको सिग्नेचर करना है, तब वो यहाँ पर अपने सिग्नेचर कर देंगे। यहाँ पर आपके केंद्र व्यवस्थापक की मोहर लगेगी। इसके बाद आपको इस OMR में कुछ भी नहीं करना है, ये OMR पूरी तरह से इस तरह से आपकी फिल हो जाएगी। बच्चों, आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो भी वहाँ पर ड्यूटी दे रहे हैं वो आपकी जो भी मिस्टेक्स अगर होती हैं तब वो उनको सही नहीं करेंगे, लेकिन जब भी आप उनको भरें तो एक बार उनके निर्देशों को सावधानी पूर्वक सुनें, तभी आगे भरें। और मेरी बताई हुई जितनी भी बातें आपको हैं, जो भी मैंने आपको समझाया, उनका ध्यान रखें। फिर भी मैं आपसे कहूँगा कि आगे आगे बिल्कुल भी ना भरें, ज़्यादा ओवर स्मार्ट बनने के चक्कर में ना रहें। जब आपको कुछ भरने के लिए कहा जाए, जब आपको नेक्स्ट पॉइंट बताया जाए, तभी उसको भरें। धन्यवाद।